इस वीडियो में Reasoning का मिसिंग नंबर के ऊपर कुछ क्वेश्चन डिस्कस करूंगा जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अब वीडियो को ध्यान से देखिएगा ताकि इसी टाइप को क्वेश्चन को समझने में आपको कोई दिक्कत ना हो। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पर देखिए एक क्वेश्चन है, यहाँ पर क्वेश्चन मार्क है। ये क्वेश्चन मार्क की जगह कौन सा नंबर होगा? इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए हम इसको रो वाइज सॉल्व करेंगे। यहाँ पर फर्स्ट रो में देखिए four three two eight and thirty two है। तो इन नंबर्स के अंदर रिलेशन क्या है, पहले हम क्या करेंगे, देखिए यहाँ पर फोर के साथ multiplied by three multiplied by two करेंगे। तो यहाँ पर मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ पर हो जाएगा four into three is equal to twelve into two is equal to twenty four. Twenty four के साथ अभी यहाँ पर क्या करेंगे, ये एट को जोड़ देंगे, प्लस एट कर देंगे तो यहाँ पर थर्टी टू आ जाएगा। ठीक है, समझ में आ गया। उसके बाद सेकेंड रो में भी सेम हो जाएगा, यहाँ पर five into three into one करना है तो यहाँ पर हो जाएगा फिफ्टीन प्लस यहाँ पर नाइन कर देना है तो यहाँ पर ट्वेंटी फोर आ जाएगा। ठीक है, उसके बाद थर्ड रो में भी सेम हो जाएगा। तो यहाँ पर फोर्थ रो में क्या होगा, देखिए यहाँ पर फोर्थ रो में two into nine into four करना है तो यहाँ पर हो जाएगा nine into four is equal to thirty six into two is equal to seventy two. ठीक है, सेवेंटी टू के साथ अभी ये ट्वेल्व को जोड़ देना है तो यहाँ पर एट्टी फोर हो जाएगा। तो मतलब क्वेश्चन मार्क की जगह एट्टी फोर आंसर हो जाएगा। बहुत ही ईजी है, तो यहाँ पर ऑप्शन डी करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। इस क्वेश्चन को देखिए, यहाँ पर एक मिसिंग नंबर का क्वेश्चन है। यहाँ पर देखिए क्वेश्चन मार्क है, ये क्वेश्चन मार्क की जगह कौन सा नंबर होगा। इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए हम इसको कॉलम वाइज सॉल्व करेंगे। फर्स्ट कॉलम में देखिए nine six and forty five है, तो इन तीनों नंबर्स के अंदर रिलेशन क्या है। यहाँ पर क्या करेंगे, नाइन का अगर स्क्वायर करेंगे तो यहाँ पर हो जाएगा एट्टी वन, उसके बाद यहाँ पर सिक्स स्क्वायर करेंगे तो यहाँ पर थर्टी सिक्स आ जाएगा। तो एट्टी वन से अगर थर्टी सिक्स माइनस करेंगे तो यहाँ पर हो जाएगा फाइव, यहाँ पर हो जाएगा फोर, तो फोर्टी फाइव आ जाएगा। ठीक है, उसके बाद यहाँ पर देखिए सेकंड कॉलम में भी सेम हो जाएगा। यहाँ पर ट्वेल्व स्क्वायर करना है तो twelve square is equal to one forty four. ठीक है, अभी यहाँ पर सेवन स्क्वायर करना है तो यहाँ पर हो जाएगा फोर्टी नाइन, माइनस कर दीजिए, यहाँ पर हो जाएगा नाइन्टी फाइव। ठीक है, समझ में आ गया। उसके बाद थर्ड कॉलम में भी सेम हो जाएगा, यहाँ पर eight square is equal to sixty four, उसके बाद three square, three square is equal to nine. ठीक है, सिक्सटी फोर से अगर नाइन माइनस करेंगे तो यहाँ पर हो जाएगा फिफ्टी फाइव। तो मतलब क्वेश्चन मार्क की जगह, ये क्वेश्चन मार्क की जगह फिफ्टी फाइव आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। देखिए यहाँ पर इस क्वेश्चन को देखिए, यहाँ पर एक मिसिंग नंबर का क्वेश्चन है। ये जगह पर देखिए क्वेश्चन मार्क है, तो ये क्वेश्चन मार्क की जगह कौन सा नंबर होगा। क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए यहाँ पर जो डायग्राम है इसके अंदर जो नंबर्स है, इन नंबर्स के अंदर रिलेशन को देखेंगे। सबसे पहले हम फाइव से शुरू करेंगे। देखिए यहाँ पर फाइव का मीनिंग क्या है, अगर टू स्क्वायर करेंगे प्लस वन कर देंगे तो two square is equal to four plus one is equal to five हो जाता है। ठीक है, उसके बाद देखिए यहाँ पर टेन है, टेन का मीनिंग क्या है, अगर थ्री स्क्वायर करेंगे तो यहाँ पर हो जाएगा नाइन प्लस वन कर देंगे तो यहाँ पर हो जाएगा टेन। ठीक है, उसके बाद फिफ्टी का मीनिंग देखिए, यहाँ पर सेवन स्क्वायर कर दीजिए तो यहाँ पर फोर्टी नाइन आएगा plus one is equal to fifty. ठीक है, उसके बाद वन ट्वेंटी टू है, तो वन ट्वेंटी टू का मीनिंग क्या है, इलेवन का अगर स्क्वायर करेंगे तो यहाँ पर हो जाएगा वन ट्वेंटी वन प्लस वन कर दीजिए तो यहाँ पर वन ट्वेंटी टू आ जाएगा। ठीक है, तो अभी यहाँ पर इस क्वेश्चन को समझना है। देखिए यहाँ पर पहले टू स्क्वायर प्लस वन, उसके बाद थ्री स्क्वायर प्लस वन, उसके बाद यहाँ पर आके सेवन स्क्वायर प्लस वन हो गया और उसके बाद यहाँ पर आके इलेवन स्क्वायर प्लस वन हो गया। तो two square, three square, seven square, eleven square, तो ये सब देखिए टू थ्री सेवन इलेवन ये सब क्या है, प्राइम नंबर से। तो मतलब मिडिल में एक ही प्राइम नंबर बचा हुआ है यहाँ पर, यहाँ पर प्राइम नंबर क्या है, फाइव, ठीक है। तो मतलब यहाँ पर हो जाएगा five square is equal to thirty plus one is equal to thirty one. तो मतलब सॉरी यहाँ पर five square is equal to twenty five हो जाता है, ठीक है, मैंने गलत लिख दिया, थर्टी लिख दिया। Five square is equal to twenty five plus one is equal to twenty six, ठीक है। तो मतलब क्वेश्चन मार्क की जगह यहाँ पर ट्वेंटी सिक्स आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। इस क्वेश्चन को देखिए, यहाँ पर तीन फिगर है, यहाँ पर लास्ट में देखिए सर्कल के अंदर क्वेश्चन मार्क है, ये क्वेश्चन मार्क की जगह कौन सा नंबर होगा। इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए हम सबसे पहले फर्स्ट फिगर को समझेंगे। यहाँ पर फर्स्ट फिगर में देखिए थ्री टू सिक्स एट और सर्कल के अंदर ट्वेंटी फोर है। तो ये नंबर्स के अंदर रिलेशन क्या है, यहाँ पर क्या करेंगे two three six six and eight का क्या करेंगे, यहाँ पर एलसीएम निकालेंगे। एलसीएम क्या होगा, देखिए टू थ्री सिक्स एट का एलसीएम हो जाएगा, यहाँ पर टू से जाएगा तो यहाँ पर वन थ्री, यहाँ पर थ्री, यहाँ पर फोर, ठीक है। फिर यहाँ पर थ्री से जाएगा तो यहाँ पर वन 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 एंड फोर हो जाएगा, ठीक है। पर देखिए two into three is equal to six into four is equal to twenty four, ठीक है। देखिए एलसीएम हो जाएगा, एलसीएम हो जाएगा ट्वेंटी फोर, यहाँ पर सर्कल के अंदर ट्वेंटी फोर है, ठीक है। उसके बाद सेकंड फिगर में भी सेम हो जाएगा, फाइव सिक्स थ्री टेन का एलसीएम निकाल लीजिए। यहाँ पर क्या होगा, टू से जाएगा तो यहाँ पर फाइव, यहाँ पर थ्री, यहाँ पर थ्री, यहाँ पर फाइव, ठीक है। उसके बाद थ्री से जाएगा तो यहाँ पर हो जाएगा फाइव वन वन फाइव एंड उसके बाद फाइव से जाएगा तो यहाँ पर वन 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 हो जाएगा। तो अभी यहाँ पर मल्टीप्लाई कर दीजिए, two into three is equal to six into five is equal to thirty, ठीक है, समझ में आ गया। उसके बाद यहाँ पर थर्ड फिगर में भी सेम हो जाएगा, यहाँ पर नाइन सिक्स थ्री एंड टू का एलसीएम निकाल लीजिए। यहाँ पर एलसीएम क्या हो जाएगा, थ्री से जाएगा तो यहाँ पर हो जाएगा थ्री, यहाँ पर टू, यहाँ पर वन, यहाँ पर टू, ठीक है। उसके बाद फिर टू से जाएगा तो यहाँ पर हो जाएगा थ्री, यहाँ पर वन, यहाँ पर वन, यहाँ पर वन, ठीक है, समझ में आ गया। तो यहाँ पर क्या होगा, देखिए अभी मल्टीप्लाई कर दीजिए, three into two six into three is equal to eighteen. तो यहाँ पर क्वेश्चन मार्क की जगह एटीन आंसर हो जाएगा, ठीक है, समझ में आ गया। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। देखिए यहाँ पर इस क्वेश्चन को देखिए, यहाँ पर तीन फिगर है, यहाँ पर थर्ड फिगर के मिडिल में देखिए क्वेश्चन मार्क है। तो ये क्वेश्चन मार्क की जगह कौन सा नंबर होगा, इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए हम सबसे पहले फर्स्ट फिगर को समझेंगे। फर्स्ट फिगर में जो नंबर्स है, इन नंबर्स के अंदर रिलेशन क्या है, यहाँ पर क्या करेंगे नाइन ट्वेल्व सिक्स एंड एटीन का यहाँ पर एच सी एफ निकालेंगे। एच सी एफ का मतलब क्या होता है, एच सी एफ का मतलब होता है हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, ठीक है। इन चारों नंबर्स के अंदर हाईएस्ट कॉमन फैक्टर कौन सा होगा, देखिए यहाँ पर थ्री से जाएगा तो यहाँ पर हो जाएगा थ्री, यहाँ पर फोर, यहाँ पर टू, यहाँ पर और नहीं जाएगा। तो यहाँ पर देखिए यहाँ पर नाइन ट्वेल्व सिक्स एंड एटीन का हाईएस्ट कॉमन फैक्टर क्या है, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर यहाँ पर थ्री है, ठीक है। तो मिडिल में देखिए यहाँ पर थ्री है, ठीक है, मतलब यहाँ पर सेकंड फिगर में भी सेम हो जाएगा। यहाँ पर देखिए fifty, sixty, twenty and thirty, इन चारों नंबर्स के अंदर हाईएस्ट कॉमन फैक्टर क्या है? यहाँ पर टेन से जाएगा तो यहाँ पर five, six, two and three हो जाएगा, और नहीं जाएगा तो यहाँ पर हाईएस्ट कॉमन फैक्टर हो जाएगा यहाँ पर टेन, ठीक है। तो देखिए मिडिल में टेन है यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पर थर्ड फिगर में भी सेम हो जाएगा। देखिए थर्ड फिगर में three, five, six and two, इन चारों नंबर्स का हाईएस्ट कॉमन फैक्टर क्या हो जाएगा, एच से हो जाएगा ये वन, ठीक है। तो मतलब यहाँ पर क्वेश्चन मार्क की जगह वन आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। क्वेश्चन को देखिए, यहाँ पर एक मिसिंग नंबर का क्वेश्चन है। यहाँ पर देखिए क्वेश्चन मार्क है, तो ये क्वेश्चन मार्क की जगह कौन सा नंबर होगा। इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए हम इसको रो वाइज सॉल्व करेंगे। फर्स्ट रो में देखिए twenty eight, twenty and seven है, तो इन तीनों नंबर्स के अंदर रिलेशन क्या है। सबसे पहले हम ट्वेंटी एट को यहाँ पर ये लास्ट का सेवन से डिवाइड करेंगे तो यहाँ पर हो जाता है फोर, ठीक है। अब ये फोर के साथ अगर मल्टीप्लाइड बाई फाइव करेंगे तो यहाँ पर देखिए मिडिल का ट्वेंटी आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर सेकेंड रो में भी सेम हो जाएगा। यहाँ पर एट्टी फोर को पहले ट्वेल्व से डिवाइड करना है तो यहाँ पर हो जाएगा सेवन। अभी सेवन के साथ मल्टीप्लाइड बाई अगर फाइव कर देंगे तो यहाँ पर मिडिल का थर्टी फाइव आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद थर्ड रो में भी सेम हो जाएगा। यहाँ पर फोर्टी फाइव को पहले नाइन से डिवाइड करना है, ठीक है। तो नाइन से डिवाइड करेंगे तो यहाँ पर हो जाएगा फाइव। अभी ये जो फाइव आया है ये फाइव के साथ मल्टीप्लाइड बाई अगर फाइव करेंगे तो यहाँ पर ट्वेंटी फाइव आ जाएगा, ठीक है। तो क्वेश्चन मार्क की जगह ट्वेंटी फाइव आंसर हो जाएगा, ठीक है। समझ में आ गया। इस वीडियो में किसी भी क्वेश्चन को अगर समझने में कोई दिक्कत हो तो आप ज़रूर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए, मैं कोशिश करूँगा उस क्वेश्चन को आपको फिर से समझाने का, ठीक है। वीडियो को अच्छा लगे तो ज़रूर लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिएगा। नेक्स्ट टाइम इस टाइप का और भी वीडियो लाने की कोशिश करूँगा। आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे।